भाकपा माववादी के दो समर्थक कुमारी निवासी जीर लाल उराओं एवं उपेंदर उराओं को बिशुनपुर पुलिस ने गिरफतार कर जेल भेज दिया इस संबंध में गुरुवार को बिशुनपुर थाना में प्रेस कॉन्फरेंस आयोजत कर स्ड़िपो मनीश चंद्रलाल के द्वारा बताया गया की बिशुनपुर पुलिस को गुप्त सूचना मिली की नकसल से अती प्रभावित कुमारी गाउं के चार युवक माववादी के रीजिनल कमांडर रविंद्र गुंजू समर्थक हैं जो छेत्र में पोश्चर चिपका कर देहशत फैलाने का फिराक में हैं सूचना के उप्रांत बिशुनपुर्थाना प्रभारी सदानन सिंग के द्वारा गुमला एसपी को जानकारी दी गई और एसपी के निर्देश पर एस आई विवेक कुमार पांडे सचिन रोशन संतोष कुमार के साथ टीम गठन कर पुलिस कुमारी गाउं पहुची जहां पुलिस को आता देख गाउं का एक युवक भागने लगा जिस पुलिस के द्वारा दोड़ा कर पकड़ा गया और पूछताच करने पर उसने अपना नाम जी लाल उराओं बताया वहीं पॉकेट जाच करने पर जी लाल के पॉकेट से तीन नकसली परच्चा बरामद हुआ पुलिस को देते हैं जिस सुचना को इजी सुचना पर इए ठाना वसना अगर्ज करते हुए इसकी सुचना पुलिस अदिक्ष्ण पोहदे को दिये और उनके आदेशा अनुसार थाना के सम इंस्पेक्टर और सदस्पल के साथ ये ग्राम हुमारी प्रसान किये वहां पुझा के जिलाल यादो के घर परूशे तो जिलाल यादो देखकर जिलाल पुड़ाओ देखकर बागन रंग लगा जिसको भेरकर बितार किया गया और उनके तत्यमात रास्की जिवी जमात रास्की उनके फुटि इन प्रद्वंदीत परच्छा को पोटो को भी करके ज्यादा ज्यादा गांम में उनके घर से 19 पोश्टर और केनल मसीन जो रविदा गंजू के पैसे से कि युद्वी ज्याद़ करने काम करते थे उनके पूर स्ताषगार में बता यह गाव के उपय उपढ़ अंदर उड़ाओं जमना उड़ाओं ये और में राजयों कर्चा की दिंदर उड़ाओं के उत निया कि अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले सब्सक्राइब करें अधनना भी जे तुड़ी ह champ